आईए देखते हैं investor को किसमे जयाधा कमाने को मिला? ये share में या nifty 50 index में 1-1 2014 को share price थी और index था 6 साल बाद share price थी और index था lockdown में जब lowest point मार्केट थी तब 23 mais 2020 को share price थी और index था और current price है और index है अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए एक, लंबी एउदी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए जब मार्केट में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 4. अपने सेक्टर का टॉप शेर होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि अमारा शेर निफ्टी से बटर है या नहीं यानि कि पहले 3 पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको सेक्टर का टॉप शेर चुनना है तो उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1-1-2014 को 1 लाग रुपए इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1 जानुवरी 2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए मार्च में इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करन्ट शेर इन्वेस्टमेंट की वेल्यू है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए मार्च 2020 में इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और current Nifty 50 investment की value है Nifty में appreciation ज़्यादा हुआ है इसलिए first point Nifty ने जीत लिया है Second point Nifty ने जीता Third point Nifty ने जीता तीनो points में Nifty जीत गया है Overall Nifty जीता चार्ट में देखते हैं एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये share और Nifty का index जैसे पिछले साथ सालों में चले है वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी value कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% interest से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने percentage का return दिया ये share ने कितने percentage का return दिया ये comparison है 1st January 2020 से आज तक की यहाँ पर निफ्टी मजबूत रहा ये comparison है 1st October 2020 से आज तक की यहाँ पर निफ्टी मजबूत रहा ये comparison है 1st December 2020 से आज तक की यहाँ पर share मजबूत रहा Thank you